हेलो फेंड्स वेलकम बैक टू माई चानल परिमीद ब्लॉग कैसे आप सब होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और सेफ होंगे गाईस सबसे पहले में तुम्हें आपको थैंक यू बोलना चाहूंगी मेरी पहली वीडियो के लिए आपने अपना जो प्यार और सपोर्ट द करने वाली है हमारी नेक्स्ट राइड के लिए उसके पहले हमने कुछ राइडिंग गेर्स मंगाए थे अपने लिए तो मैं इसकी अन्बॉक्सिंग करके बताऊंगी विकॉज हम राइड पर जाते हैं तो सेफटी बहुत मस्ट होती है तो गाइस मैं आपको अभी अब बताएगा कि कैसा लगा आप यू आपकेट आया है कंपनी सोलेज की तरफ से जो कि काफी रिनाउन कंपनी है इंडिया की जो कि राइडिंग गेर्स बनाती है और काफी सारे और बी कंपनी जैंब इनके प्रोटक्टिव गेर्स काफी अच्छे हैं और काफी रीजनेब पर रेट में वैल्य फॉर मनी है सो हमने इसलिए सोलेज को चूज किया सो गाइस बिफोर बेस्टिग आर टाइम मैं इसको अन्बॉक्स करती हूं और आपको दिखाती हूं ऑगी सो गाइस इसकी पैकेचिंग तो काफी अच्छे हुई है देखते हैं मेरे हस्बें ने क्या- और इनके प्रोटक्ट थोड़े लेट डिलेवर हो रहे थे तो चार्जर थोड़े से हवी है तीक है चलता है तो गाइस पैकेचिट मैंने खोल लिया है काफी अच्छी पैकेजिंग ती इसकी और यह राइटिंग पैंड है जैसे कि आप देख सकते हैं और यह राइटिंग यह राइटिंग जैकेट मेरे हजबन की है थोड़ा डिफरेंट है तोलेश ने काफी अच्छा दिजाइन किया है इस्पेशली लड़कियों के लिए जैकेट इसमें है बाकी सारे ब्राइंड में भी आती है बट वह बाहर के ब्राइंड है तो वह उनिसेक्स बनाते है और यह waterproof gloves है जो की काफी अच्छे हैं और बारिश होती है तो भी आप इसको ब्राइर कर सकते है तो फाइनली इसकी अन्बॉक्सिंग हो चुकी है अब आपको यह प्रोडेक्ट हम खोल के दिखाते हैं अब आपको वन बाइवन सारे प्रोड़क्त की डिटेलिंग बताते हैं तो हमारा फॉर्स केर है गाईज यह फ्यूर्यस चूर्डिंग जैकेट वी थी बाई सोलेश और इसकी खास पात यह है कि यह पहला इंडियन ब्राइंड है जो कि लेवल टू चेस्ट आर्मिर प्रोडेक्टर के साथ आता है और इसका लोग भी काफी अच्छा है इसका फैबरिक काफी स्ट्रॉंग है जैसा कि मैं आपको दिखाती हूं गाईज इसको उपन करके और इसको निकाल लिया है और जैसे कि आप देख सकते हैं इसका फॉर्स में फोकस इसके रफ्लेक्टिव स्ट्रिप जो कि आपको नाइट की राइडिंग के लिए काफी अच्छा हेल्फूल है आपको प्रिटक करने के लिए एंड गाईज इसका माटीरियल काफी स्ट्रॉंग जैसे कि मैं देख सकती हूं यह 700 PU polyester coated है और वही यह impactful areas में 1000D तक भी पहुंच जाता है जैसा कि मैं आपको दिखा दूँ यह इसका elbow के पास impactful areas है यहां shoulder के पास दिये गया है सो गाइस काफी देख लुक वाइस भी बहुत ही attractive है सो फ्रेंड्स हम बात करते हैं इसके liner की इसमें दो liner दिये गए हैं पहला यह winter liner है external winter liner है देखो गाइस आप काफी खूप सूरत सा है इसको आप ऐसे भी विएर कर सकते हो अगर आपका jacket पहनने का मन नहीं है तो आप सिफ winter liner भी विएर कर सकते हो and guys इसका second liner है वो है rain liner so guys जासे कि rain liner आप देख सकते हैं यह भी काफी खुब्सूरत सा है color wise भी काफी प्यारा है यह जो कि आपको हलके फूर के वारिश से बचा सकता है राइट के दौरान eight so friends चलिए सके protective armor के बारे में बात कर लेते हैं अगर सकी protective armor के बारे में बात करे तो यह more का जोके इसमें back में और ये 42 और ये elbow area में दिया गया है जो के सा स्थाज कंपनी का है सा स्थाज वान कंपनी जर्मानी की का अफ सच कंपनी कंपनी है। जो कि अपने अक मिन olması आंगे कं रहते हैं सो गाइस आई सके चश्परटेक्ट्रais का श्रॉत की बात कर्ते हैं जो दिए लिए बांकि जैकेट से काफी अलग बनाती है और इसका मेन हाईलाइटिंग पॉइंत है इसमें लेबल टु छैस्ट प्रोटेक्टर दिया गया है और भी राइनौक्स रैसी कंपनी भी हैं जो कि जैकेट्स बनाती है लाइडिंग वट यह लेवल कि के लिए काफी रिनाउन कंपनी जानी जाती हैं और गाइस ये इसमें लास्ट जो एसे स्रीज है इसकी किड्नी बेल्टी हुई है जो कि राइट के दौरान हम प्पोर जैकेट पहनने से पहले हम इसको वियर करते हैं सो गाइस ओवर ओर काफी डिसेंट सी है ये जैकेट लुक वाइस तो बहुत ही प्यारी लग रही है एंड गाइस हम इसको पहनने के बाद आपको अपनी राइट का नेक्स्ट वीडियो बताएंगे कि ये मुझे कैसा लगा और कैसा एक्सपीरियंस रहा यह मापको अपनी ने जो कि मेरी जैकेट है अन इस वरी नाइस इसंट इस तो यह है आस्मी लेडिज जैकेट वी थी बाइस ओलेस इसकी खासबात यह है कि यह फ्रीमेल गाइडर को ध्यान में रखके बना बनाई गई है और यह काफी लुक वाइस अच्छी है एंड इसको मैंने ट्राइ किया और इसमें भी दो लाइनर दिये गए है एक विंटर लाइनर है और एक ट्रेइन लाइनर है मैं अभी आपको इसको खोल के दिखाती हूं गाइस तो गाइज इसमें भी दो लाइनर दिये गए हैं एक विंटर लाइनर है और एक रेंटाइलर है विंटर लाइनर इसका अटाइज है जो कि यह जिप के थूँद्ध है जो कि इसका थोड़ा सा मुझा निगेटिव पॉइंट लगा पिक उसको अगर हम अलग से वीर कर सकते ज काफी अट्रक्टिव होता सुमें सोलेश कंपनी को यह बोलना जाहूंगी कि अगर हो सके तो इसको भी अलग से बनाए तो वह ज्यादा अच्छा होगा तो गाइज लुक वाइस काफी अच्छा है और इसमें भी लेवल 2 आर्मर प्रोटेक्टर दिये गया है जैसा कि उसके देख सकते हैं बाग पर शोल्डर पर और अल्बो पर एगया है जो कि Safe Tech Company । इतलियन कमपनी है उसके दिये गया है वह भी अच्छे कमपनी है जो कि प्रोटेक्टर बनाती है एंड गाइस, see this how beautiful it is लुक वाइस बहुत ही अच्छा है आपको और कमफर्ट वाइस भी काफी अच्छा है सो इसका फुल रिवीउ गाईस मैं आपको अपनी नैक्स्ट वीडियो में जो हम अभी नैक्स्ट राइड करने वाले हैं तो इसमें हम आपको ग्राइब के बाद अलग से बनाएंगे और बताएंगे कि कैसा experience रहा हमार एंड गाइज यह थर्ड आइटम है मेरे हस्बिन की पैंट है जो की कूल प्रो वीजी टूरिंग पैंट बाइसोलेस है और यह भी सेम मेटेरियल से बनी है जैसे कि जैकेट में है आपको दिखाया इसमें विंतर न sexy राइनर है डेन लामेर है और यह कााफी मैश कीसे के पूल बेंटिलेशन है और जैसे कि नाम से ही रनाउन है कि यूल प्रो है तो दो काफी बैंटेलेशन इसमें काफी अच्छा रहता है जो एक को पूल रखता है तो इसका नाम को ये जस्टिफाई करती है अच्छी लगी है जो कि और लेवल टू प्रोटेक्टर के साथ आती है जिसमें की नी और हिप गार्ड दिया हुआ है और काफी अच्छी है नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इसका एक्स्पीरियंस कैसा रहा इसको पहनने के बाद अच्छी है क्या है नेक्स्ट वहत ही जल्दी होने वाली है सो हम आपको बताएंगे कि इस प्रोडेक्ट को यूज़ करके हमारा एक्सपीरियंस कैसा रहा सो तिल देन बाई बाई टेक केर